दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है PLC panel के ऊपर। दोस्तों ये हमारे सामने एक PLC panel है और इस PLC panel के अंदर जो वायरिंग होती है, इस PLC panel के अंदर क्या क्या चीजें लगी होती है, यानी एक एक करके आपको पूरी इस PLC panel के बारे में जानकारी दूंगा और साथ साथ आपको बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा, यानी बिल्कुल स्टार्टिंग से क्या कि वायर कैसे आके कहाँ जुड़ता है। तो दोस्तों आपको ये अंदर कंप्यूटर दिख रहा है, इस कंप्यूटर पे हमारे इसकी प्रोग्रामिंग होती है जिसको हम लैडर लॉजिक बोलते हैं। तो दोस्तों इसके ऊपर हम बाद में चलेंगे, पहले मैं आपको बाहर से हमारा PLC panel दिखाता हूँ, फिर मैं आपको इस कंप्यूटर स्क्रीन पे लेके जाऊंगा कि आखिर किस तरीके से इसमें लैडर लॉजिक होता है और वो कैसे वर्क करता है। तो दोस्तों पहले PLC panel की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों यह है हमारा PLC panel. अब दोस्तों PLC panel का पूरा बेसिक बताया तो PLC panel का नाम जैसा आपको पता है PLC मतलब प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर। दोस्तों प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर, इसका काम क्या होता है, जैसे मेरी कोई भी मशीन है उस मशीन के अंदर सारे काम ऑटोमेटिक हो जाए, यानी कुछ भी हमने सिर्फ एक बटन दबाया और उस बटन दबाने के बाद हमारा स्टेप बाय स्टेप अगला काम होता जाए, ठीक है, हमको और कुछ नहीं करना पड़े, यानी हमको बाद में वापस मशीन बंद करके दूसरी मशीन चलाना, यानी ये सब कुछ नहीं करना, हमने सिर्फ एक बटन दबाया और ऑटोमेटिक सारा काम होता जाए। तो दोस्तों उसके लिए हमको बहुत सारे टाइमर लगाने पड़ेंगे, बहुत सारी रिले लगानी पड़ेगी, यानी बहुत सारा लंबा चौड़ा सर्किट हो जाता है। और दोस्तों सर्किट लंबा चौड़ा तो होता है, पर उसके साथ साथ एक प्रॉब्लम यह आ जाती है कि उसके अंदर दोस्तों वो सर्किट जो कहलाता है वो कहलाता है RLC circuit और ये कहलाता है हमारा PLC circuit. दो सर्किट होते हैं दोस्तों, एक RLC और एक होता है हमारा PLC। RLC circuit के अंदर दोस्तों इस तरीके की वायरिंग नहीं होती, RLC circuit के अंदर काफी घुमावदार वायरिंग होती है, आपने आपकी इंडस्ट्री में जरूर देखी होगी। पर दोस्तों ये जो हमारा PLC panel है, इस PLC panel के अंदर सिंपल सी वायरिंग होती है, हमको कुछ नहीं करना पड़ता है। हमको सिर्फ हमारे जो लिमिट स्विच है, हमारे जो सेंसर है, यानी हमारे जो भी इनपुट के डिवाइसेस है, उससे हमको इसके अंदर एक सप्लाई लानी पड़ती है जो कि 24 वोल्ट होती है, और इस PLC panel के अंदर प्रोग्रामिंग कर देते हैं और उस प्रोग्रामिंग के थ्रू हम आउटपुट निकाल देते हैं। दोस्तों इसको और अच्छे से समझेंगे, पहले मैं आपको समझाता हूँ PLC क्या है। तो दोस्तों यह है हमारा PLC, यानी वैसे तो पूरा ये PLC है, पर इसके अंदर जो PLC के अंदर जो मेन CPU होता है वो ये CPU है, ठीक है। इस CPU के अंदर दोस्तों आपको लाइट जलती हुई दिख रही है, तो यहाँ पे एक रन की लाइट जलती हुई दिख रही है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कुछ बटन होता है, ये बटन जो है एक रन का होता है, एक प्रोग्राम का होता है और एक इथरनेट का होता है। अभी जैसे मैंने इसको प्रोग्राम पे कर दी तो ये हमारी PLC काम करना बंद कर चुकी है। अब मैं वापस इसको रिमोट पे कर देता हूँ, रिमोट, और फिर बाद में एक और होता है दोस्तों रन। ये रन का मतलब यह है दोस्तों, जैसा आपको यहाँ पे दिख रहा है छोटा सा रन लिखा हुआ है, इस रन पे अगर हमने किया तो इसका मतलब ये है कि हमने जो PLC के अंदर जो प्रोग्राम कर रखा है उसके अकॉर्डिंग हमारे PLC output निकालेगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो इसके पास में है यह है हमारी इसकी पावर सप्लाई। वैसे दोस्तों ये जो पूरा सिस्टम है ये एलन ब्रैडली की PLC है, ठीक है। इसके अंदर दोस्तों यह है इसकी पावर सप्लाई, इसमें ऊपर भी यहाँ पे पावर सप्लाई लग रही है। तो ये जो पावर सप्लाई है, ये जितने भी यहाँ पे मॉड्यूल लग रहे हैं इसको बोलते हैं दोस्तों मॉड्यूल। अब दोस्तों देखो PLC भी हमारी दो तरीके की होती है, एक होती है हमारी कॉम्पैक्ट PLC और एक होती है हमारी मॉड्यूल PLC। अब कॉम्पैक्ट और मॉड्यूल PLC काफी सिंपल है। कॉम्पैक्ट PLC के अंदर दोस्तों एक ही हमारा बॉक्स होता है, उस बॉक्स के अंदर ही हमारे इनपुट भी जुड़ जाते हैं। जैसे आपको ये नीचे दिख रहा है ना, ये पॉइंट होते ही नहीं उसके अंदर, सिर्फ हमको जैसे 10-20 आउटपुट इनपुट आउटपुट होंगे उसके अंदर के ज़्यादा इनपुट आउटपुट हम नहीं लगा सकते। उसके अंदर जैसे हमने 10 वायर डाले और 10 वायर को बाहर निकाल लिया, वो हो जाती है हमारी कॉम्पैक्ट PLC, सिर्फ वो एक डब्बे के अंदर आती है, एक बॉक्स होता है। पर यह है दोस्तों हमारी मॉड्यूल PLC। तो मॉड्यूल PLC के अंदर क्या हम हमारे हिसाब से, यानी हमारी जैसे आज हमारे सिस्टम के अंदर ऑटोमेशन कम है, पर कल हमारे सिस्टम के अंदर अगर हम ऑटोमेशन और बढ़ा रहे हैं तो क्या करेंगे, हम एक ऐसा और कार्ड ले आएंगे, हम ऐसा एक और कार्ड ले आएंगे और वहाँ पे जोड़ देंगे, यहाँ पे लगा देंगे, तो उससे फिर बाद में हम आराम से ऑटोमेशन कर सकते हैं। दोस्तों अगर वही RLC circuit की बात करें तो RLC circuit में क्या दिक्कत आएगी, कभी हम इसके अंदर यानी जैसे कभी हम RLC circuit के अंदर किसी भी चीज़ को और एडिशन करना चाहते हैं तो हमको काफ़ी वायरिंग करनी पड़ती है। यानी स्टार्टिंग में हम उसको चलो स्टार्ट हो जाता है पैनल, पर बाद में जब हम उसके अंदर कुछ मॉडिफाई करना चाहते हैं तो हमको काफ़ी मशक्कत करनी पड़ती है और कभी जैसा कोई फॉल्ट आता है तो भी हमको बहुत समय लगता है। पर दोस्तों अभी मैं आपको PLC computer screen पर भी दिखाऊंगा कि उसके अंदर फॉल्ट कैसे पकड़ा जाता है और फॉल्ट कैसा होता है, यानी बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा। अब दोस्तों जैसे मैंने आपको बोला कि हमारी एक मॉड्यूल PLC है, तो मॉड्यूल PLC के अंदर हमारे ऐसे छोटे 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 ब्लॉक होते हैं। इसमें दोस्तों जो ब्लॉक होता है वो एक इनपुट का होता है और एक आउटपुट का होता है, ठीक है। एक इनपुट एक आउटपुट का मतलब दोस्तों इनपुट के हमको जितने आवश्यकता है उतने लगा सकते हैं। जैसे ये हमारा इनपुट है, ये इनपुट है, ये इनपुट है, तो ये सारे हमारे इनपुट के मॉड्यूल है, ठीक है। ये सब हमारे इनपुट के मॉड्यूल है। पर दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये इनपुट खत्म हो गया, यहाँ पे इनपुट खत्म हो गया, यहाँ पे लिखा हुआ है आउटपुट, और बाकी की जो बचे ये है आउटपुट के मॉड्यूल, ठीक है। अब दोस्तों इसके अलावा यहाँ पे ये जो अलग मॉड्यूल है और ये अलग मॉड्यूल है, वैसे ये काम नहीं आ रहे, ये बाहर निकले हुए हैं, ठीक है, तो ये काम नहीं आ रहे। पर दोस्तों ये जो मॉड्यूल है ये मॉड्यूल किसका है, तो दोस्तों ये मॉड्यूल एक इनपुट का है और एक आउटपुट का मॉड्यूल है, ठीक है, ये अलग है। ये किस चीज का है, तो दोस्तों क्या होता है हमारे मॉड्यूल भी दो भागों में बटे होते हैं, एक होता है डिजिटल और एक होता है एनालॉग। तो ये जो है एनालॉग है। एनालॉग का मतलब दोस्तों हमारे कोई भी चीज है, जैसे हम कोई सीढ़ी पे चढ़ रहे हैं तो उस सीढ़ी के ऊपर चढ़ रहे हैं ना, तो एक एक सीढ़ी एक एक सीढ़ी चढ़ रहा है। तो ये जो हमारा जो एनालॉग सिस्टम होता है, ये एनालॉग सिस्टम हमको एक एक सीढ़ी की खबर देता है कि मैं पहले सीढ़ी पे चढ़ गया, दूसरी सीढ़ी पे चढ़ गया। और दोस्तों हमारे जो डिजिटल होता है, ये डिजिटल में आपने सुना होगा 0 1 0 1 की फॉर्म होते हैं, तो इसके अंदर सिर्फ इतना ही बताएगा कि मैं डायरेक्ट ऊपर चढ़ चुका हूँ या फिर मैं नीचे हूँ, सिर्फ इतना बताएगा। इसके अंदर दोस्तों मेरी पहली सीढ़ी की भी सूचना देगा, दूसरी सीढ़ी पे खड़ा हूँ तो वो भी सब सूचना देगा, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों डिजिटल और एनालॉग में फर्क। इसके अलावा दोस्तों इसके पीछे हमारे रिले बोर्ड भी लग रहा है। वो रिले बोर्ड का काम होता है दोस्तों, जब हमारा PLC से कुछ भी चीज आउटपुट में निकलती है तो वो उस रिले बोर्ड के थ्रू ही होती है। अभी मैं आपको वो भी समझाऊंगा, क्योंकि दोस्तों हम क्या करते हैं PLC के अंदर तो हमारा पूरा 24 वोल्ट का खेल होता है, पर PLC के बाहर जो हम सप्लाई को यूज में लेते हैं वो हम हमारे हिसाब से लेते हैं। पर अभी हमारी जो कंपनी की बात करें तो हमारी इस कंपनी के अंदर हम 220 वोल्ट को सप्लाई को यूज में ले रहे हैं, तो वो हम रिले के थ्रू ही उपयोग में लेते हैं, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे और क्या क्या चीजें लग रही है, तो इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे लग रही है हमारा एक SMPS लग रहा है, जो कि आपको पता है इसका पूरा नाम होता है स्विच मोड पावर सप्लाई। दोस्तों इस SMPS का काम सिर्फ इतना होता है कि हमने इसके अंदर 220 वोल्ट दिए और ये 220 वोल्ट हमारे DC में 24 वोल्ट निकाल के दे देगा। ऐसा नहीं है सिर्फ 24 वोल्ट ही निकालेगा, सब SMPS का अलग अलग काम होता है, उसके ऊपर रेटिंग लिखी होती है कि वो कितने वोल्ट DC निकाल के देगा। जैसे इस SMPS में साफ लिखा हुआ है कि इनपुट हमने दिया 100 वोल्ट से 120 वोल्ट AC, या फिर हम 200 से 240 भी दे सकते हैं। और अगर हमको आउटपुट की बात करें तो ये आउटपुट में 24 वोल्ट निकाल के देगा हमको, जो कि DC होता है। और हम इस पर ज़्यादा से ज़्यादा लोड कनेक्ट करा सकते हैं, वो क्या है 10 एम्पियर कनेक्ट करा सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसको बोलते हैं हम SMPS। तो दोस्तों इस SMPS का काम ये होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि हमारी जो PLC होती है पूरी 24 वोल्ट पे ही चलती है, 24 वोल्ट DC पे। सारी जो PLC होती है वो सारी की सारी 24 वोल्ट DC पे ही चलती है, ये DC के लिए होती है, ठीक है। तो ये जो SMPS की जो सप्लाई आती है वो सप्लाई पावर सप्लाई में आती है। जो हमारी जो मॉड्यूल के लिए पावर पावर सप्लाई बॉक्स लग रहा है, ये हमारा पावर सप्लाई बॉक्स लग रहा है, ये PLC और मॉड्यूल के लिए लग रहा है, तो इसमें आती है, तो वो ये सप्लाई फिर बाद में इनको प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो दोस्तों आपका यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको चीज़ बता दूं, ये हमारा एक एक मॉड्यूल है, ठीक है। इस मॉड्यूल को मैं निकाल सकता हूँ, ऐसे ही हम इसको भी निकाल सकते हैं, सबको निकाल सकते हैं, ठीक है। ये भी आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों एक बार मैं आपको इसके पीछे ले जाता हूँ, इसके पीछे क्या क्या चीज़ है वो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों मैं PLC panel के पीछे आ गया हूँ। इस PLC panel के पीछे आपको यहाँ पे दिख रही होगी बहुत सारी केबल है, पर ये इतनी मशक्कत नहीं करनी पड़ती है। हमारा जो RLC circuit होता है उसके मुकाबले कुछ भी नहीं है, काफ़ी आसान होता है, काफ़ी आसान होता है हमारे सिस्टम को फॉल्ट को पकड़ना, काफ़ी आसान होता है हमको कोई भी मॉडिफिकेशन करना, काफ़ी आसान होता है कि हमको कोई भी नई चीज़ को जोड़ना, ठीक है। यानी सब चीज़ काफ़ी आसान होती है PLC panel के अंदर, RLC में काफ़ी लफड़े होते हैं। तो दोस्तों देखो इसके अंदर क्या चीज़ है, ये हमारे कुछ वायर यहाँ पे आपको दिख रहा है, सिर्फ इतने ही वायर है। ये देखो दोस्तों सिर्फ ये वायर है, यानी आप देख लीजिए ये वायर, अगर आप RLC circuit की बात करें ना दोस्तों, तो ये RLC circuit के अंदर अगर आप इतने वायर को जोड़ दो तो ये जो सिर्फ इतना सा PLC panel के अंदर काम हो रहा है ना, ऐसे हमको 5-6 पैनल लगाने पड़ेंगे, इतनी बड़ी मशक्कत करनी पड़ती है जितना ऑटोमेटिक हमने कर रखा है उसके लिए, ठीक है। तो दोस्तों देखो क्या होता है, ये है हमारे इनपुट के वायर। इनपुट का वायर का मतलब जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे जैसे लिखा रहता है कि हमारा इनपुट का वायर है, तो इस पे लिखा हुआ आई मतलब ये है हमारा इनपुट का वायर। तो दोस्तों इनपुट के वायर का मतलब क्या है, इनपुट के वायर का मतलब हमारे जो प्लांट से जो वायर आ रहा है, प्लांट से वायर का मतलब दोस्तों जैसे हमने कोई लिमिट स्विच लगा रखा है या हमने कोई पुश बटन लगा रखा है, तो जब हम वो पुश बटन को दबाते हैं तब हम चाहते हैं कि हमारी एक मोटर चल जाए, ठीक है। पुश बटन दबाएंगे तो हम क्या चाहते हैं, हमारी मोटर चल जाए। तो दोस्तों क्या करेंगे, हम पुश बटन का एक वायर यहाँ पे लाएंगे। जैसे कोई भी एक वायर मान लीजिए, जैसे एक पुश बटन का वायर यहाँ पे हम मान लेते हैं, हम जो मान लेते हैं पुश बटन का जो वायर है आई 9/28, यानी एक अलग अलग नंबर देते हैं सब पे। जैसे ये है आई 9/25, ठीक है, आई 9/25। तो आई 9/25 को मैं कंप्यूटर स्क्रीन में सर्च मार लूंगा और उसके हिसाब से मैं प्रोग्रामिंग कर दूंगा कि जब भी मेरा आई 9/25 स्टार्ट दबाऊं, जब भी मैं प्लांट में जाके आई 9/25 को दबाऊंगा पुश बटन को, तो हमारी एक मोटर चलनी चाहिए। तो वो मोटर जो चलेगी, वो मोटर के अंदर क्या होगा, यानी मैं सबसे पहले तो PLC panel के अंदर प्रोग्रामिंग कर दूंगा। हमारे जो PLC, उस PLC को प्रोग्राम पे लेके PLC panel के अंदर प्रोग्रामिंग कर दूंगा। तो दोस्तों मैं क्या करूंगा, सबसे पहले तो हमारी जो PLC, इस PLC को हमारी प्रोग्राम पे ले लूंगा। प्रोग्राम पे लेके हमारी प्रोग्रामिंग करूंगा कि जैसे मैं उस पुश बटन को दबा रहा हूँ, आई 9/25 को दबा रहा हूँ, तो मेरा एक कॉन्ट्रैक्टर स्टार्ट हो जाना चाहिए। उस कॉन्ट्रैक्टर का भी एक नाम रख देंगे। उस कॉन्ट्रैक्टर का जैसे मैं नाम रख दिया ओ 20/5 रख दिया, ठीक है। तो दोस्तों क्या होएगा, जब भी मैं उस पुश बटन को दबाऊंगा तो ओ 20/5 में सप्लाई आ जाएगी। ओ 20/5 जो ये हमारा आउटपुट मॉड्यूल है, इस आउटपुट मॉड्यूल के अंदर हमारे जो 20/5 है, यानी जैसे इसके अंदर देखो दोस्तों कुछ इस तरीके के वायर होते हैं, ये हमारे वायर दिख रहे हैं। तो ये वायर जो है हमारे 30 वायर है, क्योंकि जो हमारे 20 नंबर है, इस 20 नंबर के आगे हमारे 30 और आउटपुट लगा सकते हैं, यानी 20/1, 20/2, 20/3। अगर आप आसान भाषा से समझो तो मतलब मैं इसे 30 कॉन्ट्रैक्टर ऑन करा सकता हूँ, यानी 30 अलग अलग कॉन्ट्रैक्टर, मतलब इसका 30 आउटपुट सप्लाई है, ठीक है। तो दोस्तों समझ गए आप इतना कि जैसे मैं पुश बटन को दबाता हूँ, पुश बटन दबाने के बाद में क्या होता है, जैसे मैं पुश बटन दबाता हूँ मेरे उसके अंदर प्रोग्रामिंग जो है, उस प्रोग्रामिंग के हिसाब से मैंने जो भी आउटपुट लगा रखा है कि जैसे मैं उस पुश बटन को दबाऊँ और मेरा वो आउटपुट स्टार्ट हो जाए, तो वो आउटपुट स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों वो जो आउटपुट की जो हमारी जो इनपुट की सप्लाई होती है, जैसे मैंने पुश बटन दबाया था 9/25, ठीक है, 9/25 दबाया था। तो दोस्तों हमारा जो मॉड्यूल है, इस मॉड्यूल के अंदर जैसे हमने इसको लाइन वाइज जमा रखा है, सबके अंदर अलग अलग सिस्टम है, आप देख लीजिएगा। जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो ये है दोस्तों हमारा 9। तो इसमें जो 25 नंबर है, यहाँ पे आपको डिस्प्ले दिख रही है एलईडी, इसके अंदर जो 25 नंबर है वो ब्लिंक हो जाएगा। यहाँ पे क्या अलग अलग नंबर होते हैं, 1 2 3 4 5, ऐसे जो 9 वाले नंबर पे, 9 वाला जो ऊपर है उस ऊपर वाले पे 25 नंबर पे हमारा एलईडी ब्लिंक करेगी जैसे ही मैं हमारे प्लांट का पुश बटन दबाऊंगा, ठीक है। और पुश बटन दबाने के बाद मैंने क्या प्रोग्राम कर रखा है, मैंने प्रोग्राम कर रखा है मेरा 20/5 स्टार्ट हो जाए। तो ये जो 20 है, ये 20 हमारा आउटपुट मॉड्यूल है। यहाँ पे आपको दिखेगा कि ये है हमारा आउटपुट मॉड्यूल, ठीक है। तो इस 20 में हमारा 5 नंबर का हमारा आउटपुट मॉड्यूल में लाइट आ जाएगी। और जो हमारा इसमें से जो वायर है 5 नंबर का, वो 20/5 नंबर वायर है वो हमको पीछे मिलेगा रिले बोर्ड पे। और वो जो रिले बोर्ड पे वायर का काम ये रहेगा, वो क्या करेगा दोस्तों, हमारे रिले को स्टार्ट करेगा, ठीक है। वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि आखिर किस तरीके से होता है। तो दोस्तों जैसा आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये सारे आउटपुट है, यानी जो भी रिले के जो बोर्ड होते हैं, इस रिले के बोर्ड में जो सप्लाई आती है वो आउटपुट की आती है। तो अभी मेरे को इसके अंदर देखना है 20/5 कौन सा है। देखो काफी आसान होता है इसके अंदर देखना। 20/5 जैसे लाइन वाइज है, तो अगर लाइन वाइज की बात करें तो यहाँ उधर 17 की लाइन थी, उधर साइड में 17 की लाइन थी, इधर हमारी 20 की लाइन दिख रही है। तो 20 की लाइन में ये हो गया हमारा 20/6, तो ये होगा हमारा 20/5, 20/6, 20/7, तो ये हमारा 20/5, ये फेयरवेल घूम चुका होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये है हमारा 20/5, दिख गया 20/5। तो दोस्तों ये 20/5 का काम क्या है, जैसे मैं उस पुश बटन को दबाता हूँ तो मेरे PLC से सप्लाई आएगी, वो सप्लाई आएगी दोस्तों मेरे यहाँ पे एक 20/5 दिखेगा, इस 20/5 पे आएगी। तो 20/5 में जैसे ही सप्लाई आएगी तो ये जो सप्लाई आती है दोस्तों डीसी वोल्टेज आएगी। यहाँ से जो PLC निकालता है आउटपुट, वो डीसी वोल्टेज निकालता है, और ये जो डीसी वोल्टेज होगा वो डीसी वोल्टेज हमारी इस रिले को ऑन करा देगा। और रिले के जो एनओ कॉन्टेक्ट होंगे, उस एनओ कॉन्टेक्ट से मैं अगर 220 वोल्टेज चाहता हूँ तो 220 वोल्टेज निकाल लूंगा, अगर 110 वोल्टेज चाहता हूँ तो 110 वोल्टेज निकालूंगा। और दोस्तों इसके बीच में एक फ्यूज लग रहा है ताकि कभी भी कुछ भी हमारा जो आगे हमने जैसे लोड कनेक्ट कर रखा है, जैसे मैंने कोई कॉन्टेक्टर लगा रखा है, तो वो जो कॉन्टेक्टर है या फिर टाइमर कुछ भी चीज़ चला रखी है, तो वो चीज़ हमारे आगे जाके यानी ओवरलोड ना हो जाए। ओवरलोड होने से कारण या शॉर्ट सर्किट होने के कारण कोई भी फॉल्ट होता है तो हमारे अगर बीच में फ्यूज रहेगा ना तो हमको प्रोटेक्शन मिल जाएगी, हमारे PLC पे फॉल्ट नहीं जा पाएगा। तो दोस्तों ये फायदा होता है इसमें रिले बोर्ड में हमारे फ्यूज भी लगाने का। तो दोस्तों अब मैं आपको इसकी लेडर लॉजिक कुछ प्रोग्रामिंग होती है वो आपको थोड़ा बेसिक बताने की कोशिश करता हूँ कि आखिर कंप्यूटर स्क्रीन पे हम कैसे देखते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ तक कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बता देना। और दोस्तों मैं आपको ये सूचना भी देना चाहता हूँ कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी है जिसका नाम है www.engineeringdost.com। तो दोस्तों आप हमारी उस वेबसाइट को भी विजिट कीजिए, क्योंकि मैं वहाँ पे इंजीनियरिंग से रिलेटेड हिंदी में आर्टिकल लिखता रहता हूँ जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों आप कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं।
तो दोस्तों मैं कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गया हूँ। अब इस कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर जैसे हमको सामने ही एक प्रोग्राम दिख रहा है, ये प्रोग्राम को मैं आपको समझाता हूँ। तो दोस्तों इसके ऊपर पूरा एक डिटेल वीडियो तो अलग बनेगा जिसके अंदर आपको पूरा अच्छे से समझा दूंगा, पर इसके अंदर मैं आपको जो PLC के अंदर जो बेसिक होती है उसको जानकारी क्लियर कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि हम उसके अंदर वायर जोड़ते थे, PLC के अंदर जो हमारे इनपुट आउटपुट मॉड्यूल होते हैं उसके अंदर हम वायर जोड़ते थे, और वो जो वायर जोड़ने के बाद हम क्या करते हैं, इसके अंदर हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे हमारे कंप्यूटर तक क्या एक इथरनेट की केबल आती है, वो इथरनेट की केबल मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। जैसे हमारा जो CPU है, इस CPU के अंदर आपको एक इथरनेट की केबल दिखेगी। ठीक है, ये है हमारी एक इथरनेट की केबल।
ठीक है, जो हमारे पीछे सीपीयू में जाके लग रही है। तो ये जो सीपीयू में केबल लग रही है ये हमारे पीएलसी से कनेक्ट है। तो जब भी हम हमारी PLC को प्रोग्रामिंग में डालेंगे तो प्रोग्रामिंग में डालने के बाद मैं क्या करूंगा, इसके अंदर आके यहाँ पे कोई प्रोग्राम कर दूंगा, ठीक है, कोई भी नया प्रोग्राम कर दूंगा और फिर बाद में हमारा जो प्रोग्राम है उसके अकॉर्डिंग हमारा सिस्टम चलने लग जाएगा। तो दोस्तों आखिर ये किस तरीके का होता है ये आपको देखिए। तो दोस्तों देखिए, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है ये है हमारा नो इमरजेंसी बटन, ये सब चीजें हम ही लिखते हैं। जैसे ऊपर दिख रहा है नो इमरजेंसी, यह है स्टार्ट पुश बटन, तो ये सब चीजें आप ही लिखेंगे अगर आप लेडर लॉजिक कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये कहलाती है पूरी लेडर लॉजिक। इसके अंदर जैसे इनपुट मॉड्यूल है, जैसे मैंने आपको बताया था, जैसे मैंने आपको एक उदाहरण बताया था आई 9/5 का। तो दोस्तों अभी 9/5 को छोड़ देते हैं। ये है हमारा पुश बटन। जैसे ये पुश बटन दबाऊंगा तो मैंने क्या सिस्टम कर रखा है, पुश बटन दबाते ही मेरा आउटपुट मॉड्यूल जो कि है 20/0, इसके अंदर मेरी सप्लाई आ जाएगी। तो दोस्तों क्या क्या आएगी इसके अंदर, बीच में जो मैंने आपको बोला था कि इंटरलॉकिंग काफी आसानी से हो जाती है, मतलब इसके अंदर मैं काफी आसानी से सब चीज जोड़ सकता हूँ। तो दोस्तों देखो, सबसे पहली चीज, अगर मैं इस पुश बटन को भी दबाता भी हूँ, यानी अगर मैं प्लांट में जाके आई 5/24 को दबाता भी हूँ तो भी मेरा बूस्टर पंप जो लिखा हुआ है ये बूस्टर पंप नहीं चलेगा। वो इसलिए नहीं चलेगा दोस्तों क्योंकि मेरे को जो सप्लाई है वो सप्लाई नो इमरजेंसी नहीं मिल रही है। जैसे मैं अभी आपको दिखाना चाहूंगा, जैसे इमरजेंसी है ना, ये इमरजेंसी हटेगी, यानी जैसे आपको पता है इमरजेंसी लगा रखी होगी तो इमरजेंसी लगा रखी है तो ये ऑन नहीं है। तो इमरजेंसी जब ऑन होगी तब यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा और वो जो ग्रीन होने के बाद में यहाँ तक ये जो ग्रीन लाइन है ये ग्रीन लाइन यहाँ तक आ जाएगी। तो दोस्तों अभी मैंने क्या किया, जैसे हमारे नो इमरजेंसी पुश बटन है, इसको मैं जैसे ही दबाऊंगा तो मैंने चेक कर लिया कि ये नो इमरजेंसी बटन कहाँ पे है, यानी अभी यहाँ पे आपको हरी लाइन नहीं दिख रही थी। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, अभी मैंने इसकी हरी लाइन कैसे लाया वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे 8.0 लिखा हुआ है, इस पर मैंने क्लिक किया। तो इस पर मैं जैसे ही मैंने क्लिक किया तो ये जो हमारा लाइन है ये लाइन तभी आएगी जब हमारा ये इमरजेंसी बटन नहीं लग रहा होगा। ये इमरजेंसी बटन का नाम है I 8/13। तो I 8/13 जो हमारे कंट्रोल डेस्क पे था उसको जाके मैंने हटाया तो हमारी स्क्रीन पे यहाँ पे लाइट आ गई। तो दोस्तों अब देखिए यहाँ पे आपको ग्रीन लाइट दिख चुकी है। अब इसके बाद में दोस्तों अगर मेरे को इस बूस्टर पंप को चलाना है तो इस बूस्टर पंप को चलाने के लिए सिर्फ मेरे को एक स्टार पुश बटन दबाना है जो कि है I 5/24। तो इसके अंदर प्रोग्रामिंग सिर्फ सिंपल सी है, इसलिए मैंने आपको ये चीज दिखाई थी। तो अब जैसे मैं इस 5/24 को दबाऊंगा तो यहाँ पे जैसे इस पे ग्रीन लाइट है ऐसे इस पे भी ग्रीन लाइट आ जाएगी। और जैसे मैं इसको दबाऊंगा तो ये हमारा पूरा एक वायर दिख रहा है और यहाँ पे जाके हमारी इसकी भी सप्लाई आ जाएगी, मतलब ये स्टार्ट हो जाएगा और इस पे भी ग्रीन लाइट आ जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे पीएलसी के अंदर प्रोग्रामिंग होती है और इसके अंदर दोस्तों हम इजीली मॉडिफाई कर सकते हैं। इजीली मॉडिफाई का मतलब मैं इसके अंदर कुछ भी चीजें और जोड़ सकता हूँ, कुछ भी चीजें मैं आसानी से हटा सकता हूँ। पर दोस्तों अगर मैं आरएलसी सर्किट की बात करूँ तो उसके अंदर मेरे को खूब सारे वायर के साथ खेलना पड़ेगा। तो दोस्तों इसके अंदर काफी सब ईजी होता है। इसके अंदर दोस्तों अगर मैं टाइमर लगाना चाहूँ तो ईजिली टाइमर लग जाता है, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है टाइमर। तो दोस्तों इसके ऊपर एक अलग वीडियो बन जाएगा डिटेल में, जो कि आपके लिए आगे जाके मैं अपलोड करूंगा। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा है ये कि है रन। ये रन यानी रन का मतलब ये अभी हमारी पीएलसी ऑन है, यानी हमारे पीएलसी रन फंक्शन में है या नहीं, यानी हमारी पीएलसी अभी काम कर रही है या नहीं कर रही, वो चीज दिखाएगा। अगर यहाँ से दोस्तों मैं इसको ऑफलाइन कर देता हूँ तो ये ऑफलाइन होने के बाद में हमारी पीएलसी अब ये काम नहीं कर रही है। पीएलसी काम कर रही है पर यानी हमारा जो सिस्टम है, जो कंप्यूटर स्क्रीन है, इसके अंदर मेरे को अभी कुछ भी नहीं दिखाएगा, यानी हमारे जो प्लांट के अंदर जो भी ऑपरेशन हो रहा है वो ऑपरेशन मेरे को इस कंप्यूटर स्क्रीन पे नहीं दिखेंगे। तो दोस्तों इसके ऊपर अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों मैं आपको वापस से एक बार महत्वपूर्ण सूचना देना चाहता हूँ कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है www.engineeringdost.com। हमारे चैनल का नाम है Electrical Dost और हमारी वेबसाइट का नाम है इंजीनियरिंग दोस्त। दोस्तों मिलता जुलता नाम और आपको वहाँ पे जो नॉलेज मिलेगी वो भी इससे मिलती जुलती मिलेगी, मतलब इंजीनियरिंग से जुड़ी नॉलेज मिलेगी जो कि इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों होगी और वो सारी की सारी हिंदी में होगी। तो दोस्तों काफी सिंपल लैंग्वेज में हमने वहाँ पे आर्टिकल अपलोड किए हैं, आप वो जरूर विजिट कीजिए। दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताना। अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।